हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम लोग B.Com, B.Com ऑनर्स और BBA फर्स्ट सेमेस्टर का बेसिक शुरू करेंगे, क्योंकि आप सब लोगों ने लास्ट वीडियो में बोला कि सर स्टार्ट करो लेकिन बेसिक से धीरे धीरे, बिल्कुल जीरो टू एंड। और आज मैं दावे के साथ बोलूंगा, मैं अभी नहीं बोलूंगा कि आप वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, बस ये वीडियो एंड तक देखना, अच्छा लगे पसंद आए तो ही लाइक करना, खराब लगे तो डिसलाइक कर देना, और अच्छा लगे तो प्लीज कमेंट करके बताना कैसा लगा और अपने सारे दोस्तों में शेयर कर देना। इवन क्लास आपको ट्वेल्थ में जितना मजा आया था उससे ज्यादा अच्छे से, उससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग तरीके से क्लास मैं आपको B.Com ऑनर्स या B.Com या BBA की प्रिपरेशन यहाँ पे कराने जा रहा हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेसिक्स, जिसका नाम है Introduction to accounting. अब बेसिक मैंने कहा था लगभग इसका फिफ्टी परसेंट सेमेस्टर का फिफ्टी परसेंट सिलेबस जो है वो इलेवेंथ का और ट्वेल्थ का है। इलेवेंथ का थोड़ा सा ज्यादा है एज कंपेयर टू ट्वेल्थ, ठीक है, थर्टी ट्वेंटी आप कह सकते हो। तो इलेवेंथ आपने कितना पढ़ा, आपको कितना आता है, I don't know, लेकिन मैं यहाँ बिल्कुल जीरो टू एंड कराऊंगा आपको बहुत अच्छे से और आप सबको बहुत मजा आने वाला है। और ये जो नोट्स आपको दिख रहा है तो मेरे साथ साथ नोट कर लो, या हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप इसे ले सकते हो, जो कि है सुनील पांडा ट्वेल्थ कॉमर्स, ठीक है, spcc. मैं नाम चेंज करने वाला हूँ जल्दी, बट इस ग्रुप में भी आप लोग हो, ठीक है, तो आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। चौदह हजार लोग उसके अंदर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ओके, चलो तो देखो, सबसे पहले क्योंकि मैं बिल्कुल बेसिक से शुरू कर रहा हूँ और ज्यादा क्लास लगेंगी नहीं इसकी, तो बिल्कुल धीरे धीरे करते हैं, बट स्किप मत करना वीडियो कहीं भी, पूरा एंड तक देखना। अगर आप लाइफ में कुछ अच्छा करना चाहते हो, अच्छी नॉलेज रखना चाहते हो, इवन इंटरव्यू में, ये एक ऐसा क्लास इंटरव्यू भी क्वेश्चन क्लास पूछ लिया था क्लास, एक बार एक बच्चा नाइनटी नाइन्टी फाइव अकाउंट्स में लेके आया था, नाइन्टी फाइव, तो उसको पूछा गया उसके इंटरव्यू में जो ग्रेजुएशन करके गया तो उससे पूछा गया भैया बताओ, अच्छा अकाउंटिंग में ninety five percent ninety five marks थे अकाउंट्स में, वेरी गुड, तो बताओ अकाउंटिंग की डेफिनेशन। भैया उसको याद ही नहीं, उसने बोला सर इलेवेंथ में पढ़ा था, मैं तो भूल गया, सीधा आउट कर दिया उसको। भाई तुम भूल गए तो उनसे उनको क्या करना है, समझ रहे हो बात को? तो इसलिए ध्यान से अच्छे से समझना अकाउंटिंग होती क्या है। Introduction, आप सब लोगों ने अकाउंटिंग की इलेवन ट्वेल्थ में दो साल आपने गुजारे, बट अकाउंटिंग है क्या, तो ये चीज याद रखना जो आपको बताने वाला हूँ क्लास, और अच्छे से यहीं पे आपको याद करा दूंगा। Accounting is a systematic process. Sir systematic का मतलब क्या होता है? लाइन बाय लाइन, वन, उसके बाद टू, उसके बाद थ्री, सिस्टमेटिक तरीके से, ठीक है, सिस्टमेटिक प्रोसेस, ठीक है, एक प्रोसेस है किसका, यहाँ पे सात चीजें, एक दो तीन चार पांच, सॉरी यहाँ पे सेवन चीजें हैं क्लास, सात चीजें। इन सात के सात नाम को कभी मत भूलना, पूरी जीवन भर में कभी मत भूलना। क्या अकाउंटिंग एक ऐसा प्रोसेस है हम जिसमें क्या करते हैं, आइडेंटिफाई, ढूंढो किसको लिखना है किसको नहीं लिखा लिखना, ट्रांजैक्शंस को लिखना है, इवेंट्स को नहीं लिखना। सर ट्रांजैक्शंस क्या होता है बेटा? बिजनेस में जो भी कुछ हो रहा है, जो भी कुछ हो रहा है बिजनेस में वो सब ट्रांजैक्शंस है। तो सर इवेंट क्या होता है? इवेंट वो है जो मनी मैटर नहीं है, यानी जहां पे क्लास मनी का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। कैसे?
मेरे पास एक स्टूडेंट का फोन आता है, सर मैं कल से ज्वाइन करूंगा, क्या मैं इसे रिकॉर्ड करूं अकाउंट्स में? क्या रिकॉर्ड करूं भाई, कल से वो ज्वाइन करेगा, पता नहीं करेगा नहीं करेगा, मुझे मतलब नहीं है। तो मेरे लिए वो इवेंट है, मैं उसे कभी भी अपनी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करता। दुकानदार के पास सेल ऑर्डर आता है, सर मैं आपके पास सेल आ, मैं मतलब कि खरीदने आ रहा हूँ सामान आपके पास, भैया तो उसमें क्या एडवांस दिया आपने? नहीं, कुछ भी नहीं, तो क्या रिकॉर्ड करें उसको, समझ रहे हो बात को? तो इवेंट्स को रिकॉर्ड नहीं करते, ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते। तो आप ढूंढो कि भैया किसको रिकॉर्ड करना है। अब जिसको रिकॉर्ड करना है उसकी वैल्यू कितनी है मनी में, मतलब जिसको लिखना है उसकी मनी वैल्यू कितनी है। बीस हजार की ट्रांजैक्शन है, एक लाख की है, दो लाख की, दो करोड़ की, बीस करोड़ की, उसको आपने मेजर करना है और मेजर करने के बाद आपको इसे रिकॉर्ड करना है। ध्यान समझना, जिन बच्चों को पता होगा उनको बता दूं क्लास की जर्नल जो है ना वही आपका रिकॉर्डिंग है। जो जर्नल आपको याद है ना इलेवेंथ में कर देते हैं आप, उसी को बोलते हैं रिकॉर्डिंग। तो मेरे साथ साथ रिपीट करो। सबसे पहले क्या करेंगे, आइडेंटिफाई किसको लिखना है किसको नहीं लिखना, फिर जिसको लिखना है उसकी वैल्यू कितनी है मेजर करो, उसके बाद रिकॉर्ड करो, रिकॉर्ड करने के बाद क्लासिफिकेशन, क्लासीफाई करो। क्लासीफाई का मतलब क्या है, जैसे आपके घर में जब पापा राशन लेके आते होंगे तो मम्मी क्या करते होंगे, क्लासीफाई करते हैं, ये दाल इस डब्बे में, ये मटर चना इस डब्बे में, आलू इस आलू इधर, प्याज इधर, ये सब चीजें क्लासीफाई कर दिया पूरा का पूरा, वेजिटेबल्स को या फ्रूट्स को या राशन के अलग अलग कंपोनेंट्स को। तो उसी तरीके से क्या करते हैं, मोहन के लिए अलग अकाउंट, मोहन से रिलेटेड सारी चीजें मोहन अकाउंट में, सोहन से रिलेटेड सारी चीजें सोहन अकाउंट में, राजू से रिलेटेड सारी चीजें राजू अकाउंट में, कैश से रिलेटेड सारी चीजें कैश अकाउंट में, बैंक से रिलेटेड सारी चीजें बैंक अकाउंट में। मतलब क्लासिफिकेशन मतलब सबका अलग अलग अकाउंट बना देना, आपको याद आ गया होगा लेजर। तो अकाउंटिंग क्या है, एक सिस्टमेटिक तरीका है जिससे हम चीजों को आइडेंटिफाई करते हैं, उसको मेजर करते हैं। इनके ऑर्डर को मत चेंज करना, पता है क्योंकि मैंने प्रोसेस लिखा है और आपको पता है ना ट्वेल्थ में बिजनेस स्टडीज में प्रोसेस को बिल्कुल भी चेंज नहीं करते, लाइन बाय लाइन लिखते हैं। आइडेंटिफाई करो, फिर मेजर करो, फिर रिकॉर्ड करो, फिर क्लासीफाई करो, समरी बनाओ। समरी समझते हो ना class, P and L, balance sheet, ये सब समरी है। समराइज करो कि भैया कि कितना आपके पास आपका प्रॉफिट आया, ट्रायल बैलेंस बनाओ, ये सब समराइजिंग। Then analysing और इंटरप्रेट, एनालाइज करो। एनालाइज करने का मतलब क्या है कि एक्चुअली में आपकी कंपनी, आपकी फर्म, आपका बिजनेस कहाँ पहुंचा है, ठीक है। एनालाइज करो आपका बिजनेस जो है वो कहाँ पहुंचा है, यानी कि आपने कितना प्रॉफिट कमा लिया एक्चुअल में, या कितना आपको नुकसान हो गया है, या आपका बिजनेस ग्रो कर रहा है कि नहीं कर रहा, आपको किसी कंपनी में पैसा लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए, आपका ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या है, that is called analysing और इंटरप्रेटिंग। एग्जाम्पल देता हूँ एनालाइजिंग का, आपको एग्जाम्पल देता हूँ मैं। एनालाइज करने का मतलब स्टडी करना पूरा, कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना, आपने तो पढ़ा ही होगा ना एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, वही है, रेशियो बनाना, कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना, और ये सारी चीजें क्या है कि एनालाइजिंग है। और इंटरप्रेट मतलब क्या है, लास्ट में कुछ कंक्लूजन निकालना। एग्जाम्पल, आपके जो रिपोर्ट कार्ड आपने कभी भी याद होगा आपको छोटी क्लास में छठी सातवीं आठवीं नौवीं में आप रिपोर्ट कार्ड अपने घर वालों को देते थे, तो घर वाले क्या रिपोर्ट कार्ड देखते ही आपको बजाने लगते थे कि रिपोर्ट कार्ड देखा और मारने पीटने लगे, क्यों ना क्यों कम नंबर आए। नहीं, वो क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे, बेटा देखो पिछले महीने तुम्हारा इसमें अकाउंट्स में सेवेंटी मार्क्स था, इस बार जो तुम्हारा फोर्टी मार्क्स है, तुम्हारे मतलब नंबर कम है। That is called analysing, analysing, ठीक है। और इंटरप्रीट का मतलब क्या है क्लास, कि वो बोलेंगे भाई तुम्हारा नंबर कम है, तो फिर बजा बजा के आपको जो भी आपकी सेवा करके उसके बाद बोला ट्यूशन लगवा लेते हैं, चलो तुम्हारा कम नंबर आ रहा है तो इसमें ट्यूशन लगवा लेते हैं। तो ये हो गया क्लास इंटरप्रेटिंग। तो एनालाइजिंग का मतलब क्या, स्टडी करना, और इंटरप्रेट मतलब लास्ट में कुछ कंक्लूजन लेके डिसीजन निकालना। और बाद में जब ये पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन जाएगा, अकाउंटिंग एक लैंग्वेज की तरह होता है, भाषा की तरह होता है, जो मैं आपको दे रहा हूँ क्लास, आपको बता रहा हूँ, कम्युनिकेट कर रहा हूँ। सिमिलरली अकाउंटिंग भी एक कम्युनिकेशन का तरीका है जिसमें एक कंपनी अपनी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेट करती है यूजर्स के साथ। किसके साथ? यूजर्स के साथ। यूजर कौन है वो हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, तो हम लोगों ने बेसिकली अकाउंटिंग क्लास देखो, जो अकाउंटिंग करते हैं ना कंपनी वाले, वो क्यों करते हैं क्लास, देखो कुल मिलाकर उन्हें क्या लेना होता है, पब्लिक से पैसा। सीधी सी बात है भैया, अगर मुझे पब्लिक से पैसा लेना है तो मुझे पब्लिक को अपनी कंपनी के बारे में बताना पड़ेगा, अपनी कंपनी के फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को बताना पड़ेगा। कंपनी देखेगी, स्टडी करेगी, उसको अच्छा लगेगा, कंपनी परफेक्ट है तो ही वो पैसा लगाएंगे। सो अकाउंटिंग क्या है क्लास, एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है identifying, measuring, recording, classifying, summarising, analysing and interpreting and communicating the financial information. भाई कम्युनिकेट क्या करते हो, कम्युनिकेट क्या करते हो, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को, पैसों से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन। अगर मुझे रिलायंस में पैसा लगाना है तो मुझे ये नहीं जाना कि मुकेश अंबानी जो है वो क्या खाता है और जो उसकी बीवी नीता अंबानी है वो कितने रुपए कप में चाय पीती है, वो कौन सी साड़ी पहनती है, मुझे क्या करना उससे। मुझे ये जानना रिलायंस कितने पैसे कमाता है, रिलायंस की नेटवर्थ कितनी है, रिलायंस के पास कितना कैश है, रिलायंस ने कितने असेट खरीद रखी है, मुझे उससे मतलब है। तो कंपनी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को देती है यूजर्स के साथ, और यूजर्स पता है ना आपको, इंटरनल एक्सटर्नल है ना, कंपनी में अंदर के लोग और बाहर के लोग दोनों के लिए काउंटिंग की जाती है ताकि उनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को दे सके। और ये मैं बताऊंगा आपको अगली क्लास में यूजर्स कौन होते हैं और अकाउंटिंग प्रोसेस, ब्रांचेस अगली क्लास में, ठीक है। चलो फिलहाल मुझे बताओ क्लास सेवन पॉइंट आपको अच्छे से लर्न हो गया, लर्न हो गया, फटाफट लाइक कर दो वीडियो को अगर आपको ये सात के सात पॉइंट अच्छे से लर्न हो गया बिना देखे। आइडेंटिफाइंग, मेजरिंग, रिकॉर्डिंग, आइडेंटिफाई करो, देखो किसको लिखना है किसको नहीं लिखना। मेजर, जिसको लिखना है उसकी वैल्यू कितनी है। रिकॉर्डिंग, उसको जर्नल में लिखो, पहली बार उसे रिकॉर्ड करो। क्लासीफाई करो, जैसे आप देखो राशन की दुकान वाला क्या करता है कि एक पेज मोहन का, एक पेज सोहन का, एक पेज रवि का, एक पेज राजू का, अलग अलग लिखते लिखते चले जाता है। उसी तरीके से क्लासीफाई कर दो, छांट दो। क्लासिफिकेशन के बाद क्या करते हो, समरी, आप समरी बना लो। लास्ट में क्या करना है, एनालाइज और इंटरप्रेट, और then इस सारी इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेट करना है किसके साथ, यूजर्स के साथ। यूजर मतलब जो यूज कर रहा है वो यूजर है, सिंपल। और कौन यूज करते हैं वो हम पढ़ेंगे बाद में, ओके। तो कुल मिला के अकाउंटिंग कम्युनिकेशन के काम आता है कि हम अपने अपनी इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेट कर देते हैं किसके साथ, यूजर्स के साथ। अब आते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स किसे कहते हैं class, trading and P and L account. आपने इलेवंथ क्लास में trading and P and L account बनाया होगा, वो आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है। ट्रेडिंग अकाउंट से क्या निकलता है, ग्रॉस प्रॉफिट। ध्यान रखना, ट्रेडिंग अकाउंट से क्या निकलता है, ग्रॉस प्रॉफिट। और पी एंड एल अकाउंट से क्या निकलता है, नेट प्रॉफिट। अगर लॉस हो गया तो नेट लॉस, ठीक है, घाटा हो गया तो नेट लॉस। तो इसे बोलते हैं financial statement. Sir gross profit क्या होता है, एग्जाम्पल देखो, मेरी कपड़ों की दुकान है, ठीक है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, और मैं गया दिल्ली, ठीक है, सरोजनी नगर, ठीक है, या फिर मान लो पालिका बाजार या चावड़ी बाजार, चांदनी चौक, कहीं भी, वहां से मैं कपड़े लिए, एक जीन्स खरीद के लिए आया जो कि मुझे पड़ी पाँच सौ रुपए की, ठीक है, और मैं यहाँ पर अपनी शॉप पे लाके उसे बेच रहा हूँ क्लास कितने की, आठ सौ की, ठीक है। एक कस्टमर आया मेरे पास, उसने बोला कि भाई जीन्स दिखा दो, मैंने कहा देखो ये रही जीन्स, तो उसने बोला कि ठीक है कितने की, मैंने बोला आठ सौ की। तो कहता भाई सेम ये पीस तो चांदनी चौक में पाँच सौ का मिल रहा था, गफ्फार मार्केट में या फिर कहीं भी उधर जो भी मार्केट है दिल्ली की, ठीक है, वहाँ तो ये पाँच सौ का मिल रहा था, तुम तो आठ सौ का बेच रहे हो, तुम तीन सौ रुपये कमा रहे हो एक पैंट पे, वाओ कितना मुनाफा कमा रहे हो तुम। That is called gross profit. उसने क्या किया, उसने मेरा सेल वैल्यू लिया और मेरी कॉस्ट को माइनस किया, that is gross profit. But क्या एक्चुअली में एक्चुअली में क्या मैं तीन सौ रुपये प्रॉफिट कमा रहा हूँ, क्या नेट मुझे तीन सौ बच रहे? नहीं। मैं बोलता हूँ उसको भाई रुक जरा सुन मेरी बात, ये तीन सौ रुपये मेरी ग्रॉस प्रॉफिट है, सेल में से कॉस्ट घटा दिया, ये कौन जोड़ेगा जो मैं दिल्ली जाता हूँ और दिल्ली से लेके आता हूँ सामान, गाड़ी में जो लोड होके सामान आता है उसका ट्रैवलिंग एक्सपेंस या जो मेरा ट्रैवलिंग एक्सपेंस है या जो कार्टेज है जो है वो उससे कौन जोड़ेगा? भाई तुम यहाँ दुकान पे खड़े हो, इसे किराया कौन जोड़ेगा? चार लोग मेरे साथ यहाँ बैठे हैं तुम्हें कपड़े दिखा रहे हैं, उसे कौन जोड़ेगा? एसी की हवा खा रहे हो उसका बिजली का बिल कौन जोड़ेगा? कंप्यूटर पे बैठे हो इसका क्लास डेप्रिसिएशन कौन जोड़ेगा? पानी पीते हो यहाँ पे आके फ्री में, उसका कौन जोड़ेगा? तो ये सब कुछ काट कूट के मेरे पास डेढ़ सौ रुपये बचता है एक पेंट में, समझ रहे हो बात को? तो इसे बोलते हैं नेट प्रॉफिट, यानी सारे के सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस को माइनस करके माइनस करने के बाद जो आता है उसे बोलते हैं नेट प्रॉफिट। तो हम लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किसे इंक्लूड करते हैं? नेट प्रॉफिट यानी सॉरी पी एन एल अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट। आप लोग मुझे बताओ पी एंड एल अकाउंट का दूसरा नाम क्या है जो कंपनीज यूज करते हैं? कमेंट करके फटाफट बताओ क्लास, और सब लोग चेक कर लेना, जिनको नहीं आता वो कमेंट में मिल जाएगा आंसर, मैं पिन कर दूंगा। दूसरा बैलेंस शीट आपको पता है, इसको पोजीशन स्टेटमेंट बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, आपकी कंपनी के एसेट्स एंड लायबिलिटीज दिखाई जाती है। Notes to account balance sheet को डिटेल में लिखने के लिए होते हैं नोट्स, और लास्ट में होता है कैश फ्लो स्टेटमेंट, जहां पे कैश का इनफ्लो और कैश का आउटफ्लो रिकॉर्ड किया जाता है। बेसिकली इन चारों को बोला जाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। इतना परफेक्ट बना दूंगा क्लास, जब आप कॉलेज में जाओगे ना और कॉलेज में आप बात करोगे, आपको कोई कुछ क्वेश्चन पूछेगा और आप आंसर दोगे ना, यार एक अलग ही लेवल होगा, आपकी एक अलग रेपुटेशन होगी, वहां पे लगेगा कि यार बंदा पढ़ के आया है एक्चुअली में इसे नॉलेज, क्योंकि इलेवंथ क्लास की नॉलेज ट्वेल्थ के बच्चों को तो दिमाग से वैसे ही गायब हो जाता है, और इस साल तो पेपर भी नहीं हुए ना इलेवंथ के ना ट्वेल्थ के, तो बच्चों को तो कुछ भी नहीं पता बिल्कुल। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, इसको अच्छे से पूरा का पूरा वीडियो एंड तक देखना क्लास, अपने सारे दोस्तों को शेयर करना, अच्छा लग रहा हो तो प्लीज इसे लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना फर्स्ट सेमेस्टर के आगे की और वीडियोस को देखने के लिए। ओके चलो, अब सर अकाउंटेंसी किसे कहते हैं? देखो अकाउंटेंसी क्या है, accountancy is a systematic knowledge of accounting. Accounting तो बता ही दिया क्लास मैंने आपको अकाउंटिंग क्या होता है, उस अकाउंटिंग की सिस्टमेटिक नॉलेज रखना ही क्या कहलाता है क्लास, अकाउंटेंसी कहलाता है। अकाउंटिंग की सिस्टमेटिक नॉलेज रखना, proper knowledge of accounting is called accountancy. अच्छा सर अकाउंटिंग हम करते क्यों है, हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं, हम लोग मैनेजमेंट अकाउंटिंग नहीं पढ़ रहे, हम लोग कॉस्ट अकाउंटिंग नहीं पढ़ रहे, हम पढ़ रहे हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग। सर अकाउंटिंग करते क्यों हैं? एक सीधी सी बात है, देखो अगर मैं एक फर्म हूँ, एक कंपनी हूँ, फर्म छोड़ो कंपनी हूँ, मुझे पब्लिक से पैसा लेना है, तो पब्लिक से पैसा अगर मुझे लेना है तो पब्लिक को मुझे बताना पड़ेगा ना कि हमारी कंपनी ऐसी है, इतने सालों से ऑपरेशन कर रही है, इतना मुनाफा हम लोग कमा रहे हैं और हमारे पास इतनी एसेट है, इतनी लायबिलिटी है, हर साल का इतना प्रॉफिट है। जब तक हम ये बात नहीं बताएंगे कोई भी हमें पैसा क्यों देगा? सीधी सी बात है, आपको कोई भी पैसा क्यों देगा बिना आपके बारे में जाने? क्या आप किसी को सौ रुपए, दस रुपए, हजार, दो हजार, दस हजार किसी को उधार दे देते हो बिना उसको जाने? बिना उसको जाने नहीं, आप उसे जानते हो पहले, और ये नहीं जानते हो कितना अच्छा दोस्त है, कितनी अच्छी बातें करता है, कितने अच्छे कपड़े पहनता है, नहीं, आप ये जानते हो उसकी फाइनेंशियल पोजीशन कितनी है। आपकी एक कोई आपका ऐसा दोस्त भी होगा जो आपका पक्का दोस्त है पर आप उसे पैसे उधार नहीं देते, दूसरा इंसान आपका पक्का दोस्त है, आप उसे पैसा उधार दे देते हो। मतलब एक दोस्त आपका जिसे आप उधार दे सकते हो, क्यों? आप जानते हो यार उसके पास प्रॉपर्टी है, पेइंग कैपेसिटी अच्छी है, वो दे देगा, और वो दूसरे को जानते हो यार ये पैसे उधार लौटाएगा नहीं। उसी तरीके से कंपनी के बारे में जानने के लिए शेयर होल्डर्स को कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाती है और ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को कंपनी देती है पब्लिक को, ठीक है। और पब्लिक को या जो भी इन्वेस्टर्स है या जो भी अलग अलग पार्टीज है, हम पढ़ेंगे कल, तो उनको नेक्स्ट क्लास में मतलब तो उनको देते हैं, तो वो लोग पढ़ते हैं, समझते हैं, तब जाके कंपनी में पैसा लगाते हैं। लाइक अगर मुझे बजाज कंपनी में पैसा लगाना है तो मैं बजाज कंपनी के बारे में पढ़ूंगा, अंडरस्टैंड करूंगा, समझूंगा कंपनी कैसी है, थोड़ा कंपेयर करूंगा, एनालाइज करूंगा, तब जाके मैं कंपनी में पैसा लगाऊंगा। ऐसी आंख बंद करके मैं किसी कंपनी में पैसा नहीं लगा दूंगा, क्या पता मेरा पैसा डूब जाए, समझ रहे हो ये। तो ये जो अकाउंटिंग करने का जो ऑब्जेक्टिव होता है फर्म का या कंपनी का, एंटरप्राइज का, वो क्या, सबसे पहले मेंटेनिंग रिकॉर्ड। भैया सबसे पहली बात क्या है, सारी चीज़ें रिकॉर्ड तो होंगी, कितने का माल बिका, कितने का खरीदा, क्या रेंट दिया, क्या सैलरी दी, क्या वेजेस दिया, क्या हुआ, जो भी कुछ बिजनेस में हुआ वो सब रिकॉर्ड तो हो जाएगा ना, लिखा तो रहेगा ना कल को। अगला क्या, डिटर्मिनेशन ऑफ प्रॉफिट लॉस। भाई सीधी सी बात है, तुम ओनर हो तो तुम जानना चाहोगे तुम्हारा बिजनेस कमा कितना रहा है। छोटी सी दुकान में तो बड़ा आसान होता है पता करना कि इतने का माल बिका, इतना खर्चा हुआ, ये माइनस कर दो तो आगे आपका प्रॉफिट। लेकिन नहीं, बड़ी बड़ी कंपनी में हजार हजार, टाटा देखो एक सौ छिहत्तर देशों में बिजनेस कर रहा है, इतने सारे कंट्री में बिजनेस कर रहा है, एक एक देश के अंदर कितने कितने स्टेट्स में, कितने कितने डिस्ट्रिक्ट में, सिटी में उनका बिजनेस है। कैसे पता करेंगे प्रॉफिट कितना है उनको? तो ये अकाउंटिंग से ही पता चलता है उनको प्रॉफिट कितना हुआ है। मैनेजमेंट को बहुत सारे डिसीजंस लेने होते हैं। मैं बता दूं क्लास की कंपनी में सारा का सारा काम जो है वो मैनेजर्स ही करते हैं। <clears throat> जो भी डिसीजन लेना होता है वो मैनेजर ही डिसीजन लेते हैं। तो जो मैनेजर है उनको जब हम डिसीजन, जब वो क्लास सारा का सारा डिसीजन लेते हैं मैनेजर्स, तो उनको डिसीजन कैसे मिलेगा, मतलब किस तरीके से वो डिसीजन लेंगे, जो मैनेजर है वो डिसीजन किस तरीके से लेंगे। Helps in management to take strategic decisions. तो यानी कि कहीं ना कहीं मैनेजमेंट जो है उसको, मतलब अकाउंटिंग करने का ऑब्जेक्टिव है कि जो मैनेजर्स हैं वो डिसीजन ले सके। अगला क्या है, डिटरमाइनिंग the financial position. आपको पता चल जाएगा आपकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, भैया आप कंपनी में कहाँ स्टैंड करते हो, ये आपको पता चल जाएगा। Providing financial information to users, जो भी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है हम यूजर्स को दे देते हैं, providing financial information to users. अगला क्या है, प्रोटेक्टिंग बिजनेस असेट। बिल्कुल सीधी सी बात है, अगर आप अकाउंटिंग करते हो ना तो आपका ऑब्जेक्टिव ये भी है कि हम लोग लिख रहे हैं सारी चीज़ों को तो हमारे बिजनेस की जो भी असेट्स हैं वो प्रोटेक्टेड रहें, हमारी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, हमारे क्या स्टैंड है इंडस्ट्री में वो देख सकें। Providing financial information to users, जो हमारे यूजर्स हैं उनको फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन देना, उनको नॉलेज देना कि देखो हमारी ये पोजीशन है, आप हमारी कंपनी में पैसा लगाओ, हमारी कंपनी के शेयर्स को खरीदो और आप हमें पैसा दो, भरोसा करो, हम कंपनी को ग्रो करेंगे और आपके शेयर्स की जो वैल्यू है वो भी बढ़ेगी, आपकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ेगी, तो आपको फायदा होगा। तो ये सब ऑब्जेक्टिव है। लेकिन अगर पेपर में पूछा जाता है तो क्या आप ऐसे लिखोगे? बिल्कुल नहीं। डिटेल में एक बात ध्यान रखना, क्लास ग्रेजुएशन में आपको बहुत ज़्यादा लिखना पड़ता है, मतलब आपको क्लास मतलब बीस बीस नंबर वाले क्वेश्चंस भी होते हैं, दस दस नंबर वाले क्वेश्चंस भी होते हैं, पाँच पाँच नंबर वाले क्वेश्चंस भी होते हैं, और आठ आठ नंबर वाले क्वेश्चन, सोलह सोलह नंबर वाले क्वेश्चन, पंद्रह पंद्रह नंबर वाले क्वेश्चंस भी होते हैं, डिपेंडिंग ऑन कॉलेज यूनिवर्सिटी। तो आप उसको डिटेल में जितना लिखोगे ना उतने नंबर मिलेंगे, मतलब कुल कह सकते हो कि आपको पेज ज़्यादा भरना पड़ेगा। तो आपको हर पॉइंट को क्लास तीन तीन चार चार पाँच पाँच लाइन में जो मैंने समझाया आपको उसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। राइटिंग स्किल्स की बात बाद में करेंगे, बस अभी मुझे ये बताओ कमेंट सेक्शन में क्या आपको मजा आ रहा है, क्या आप समझ आ रहा है? इलेवंथ में भी आपने पढ़ा होगा ये सारी चीज़ें, तो क्या आपको कुछ डिफरेंस लगा इलेवंथ से अभी, या इलेवंथ में जो पढ़ा था आपने वो यही चीज़ पढ़ी थी या कुछ रह गई थी जो आपको अब सीखने को मिल रही है? प्लीज़ कॉमेंट कमेंट करके बताओ। मैं आपको इलेवंथ का सिलेबस नहीं करा रहा हूँ। हाँ, ये जरूर है कि मैं सिंपल सिंपल नोट्स बनाने के लिए आपकी इलेवंथ की बुक का यूज़ कर सकता हूँ, जहाँ से आपको सिंपल भाषा में नोट्स आपको मिल जाए और आपको समझ आ जाए, ठीक है। तो आप सबके कहने पे बेसिक से शुरू हो रहा है यार, प्लीज़ सपोर्ट करो। अगर आप सपोर्ट नहीं करोगे, वीडियोस को शेयर नहीं करोगे, लाइक नहीं करोगे, इतने सारे बच्चे देख रहे हो लेकिन लाइक इतने कम होते हैं, तो यार शायद मैं टिक नहीं पाऊंगा क्लास, क्योंकि बहुत सारा और टाइम निकाल कर बहुत सारी जगह टाइम फंसा फंसा हुआ रहता हूँ, फिर भी टाइम निकाल रहा हूँ आप लोगों के लिए। कोई नहीं निकाल रहा आप लोगों के लिए, कोई भी नहीं निकाल रहा। तो मैं यहाँ पे not for profit के लिए काम कर रहा हूँ यार, प्लीज़ रिक्वेस्ट है सब सबको दोस्तों को शेयर करो, B.Com BBA जो भी ले रहा है। अब बात करते हैं एडवांटेजेस की। अब अकाउंटिंग के एडवांटेज क्या है, अकाउंटिंग के बेनिफिट्स क्या है? तो सबसे पहला बेनिफिट ये है कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन आपको मिल जाता है बिजनेस का। बिजनेस में जो भी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है वो आपको मिल जाएगा। हेल्प्स इन मैनेजमेंट, जो आपने ऑब्जेक्टिव में पढ़ा था, ऑब्जेक्टिव एडवांटेज बहुत तक सिमिलर है, बिल्कुल सेम आप कह सकते हो। मैनेजमेंट को मदद करता है डिसीजन लेने में, आप कंपेयर कर सकते हो। देखो अगर आप अकाउंटिंग नहीं करोगे, ऐसा आप ऑब्जेक्टिव में डाल सकते हो, नो प्रॉब्लम। अगर आप अकाउंटिंग नहीं करोगे तो आपको पता कैसे चलेगा आपने पिछले साल का परफॉर्मेंस क्या था, इस साल का परफॉर्मेंस क्या है, उससे उससे पिछले साल का परफॉर्मेंस कैसा था। आप कंपैरिजन ही नहीं कर पाओगे अपनी परफॉर्मेंस को, फिर क्या होगा? फिर आप जब कंपेयर नहीं कर पाओगे तो आप ग्रोथ के लिए काम ही नहीं करोगे, आपको पता ही नहीं चलेगा आप पहले से अच्छा कर रहे हो पहले से खराब कर रहे हो। समझ रहे हो? स्कूल में पेपर क्यों होते हैं? ताकि आप कंपेयर कर सको, यार पहले मेरा इतना था, अब मेरा इतना है, मुझे पहले से अच्छा स्कोर करना है। तो ये कंपेरिजन, अगर आप अपनी ही फर्म को खुद से कंपेयर करते हो कि भाई मेरा दो हज़ार बीस में क्या परफॉर्मेंस था, दो हज़ार इक्कीस में क्या परफॉर्मेंस है, तो इसको बोलते हैं इंट्रा इंट्रा फर्म कंपैरिजन। और अगर आप अपनी फर्म को आप देख रहे हो कि यार मेरा एक्स एक्स लिमिटेड है और दूसरे का वाई लिमिटेड है, मेरा उससे कंपेयर कर रहा हूँ, उसने इतना कमाया मैंने इतना कमाया, उसको बोलते हैं इंटर फर्म कंपैरिजन, ठीक है।
तो इंट्रा मतलब सेम फर्म और इंटर मतलब डिफरेंट फर्म, ठीक है। फोर्थ पॉइंट क्या है क्लास, एविडेंस इन कोर्ट। भैया अगर आप अकाउंटिंग करते हो तो बेनिफिट ये है कि कल कोई मुकदमा फंस गया तो आप कोर्ट में इन डॉक्यूमेंट्स को दिखाकर प्रूफ के तौर पे यूज कर सकते हो। Helps in settlement of tax liability, सरकार ने जो आपके ऊपर टैक्स लगाया है उस लायबिलिटी को सेटल कर सकते हो क्लास आप, यानी कि अगर आप अकाउंटिंग करते हो तो आप ये देख सकते हो कि आपका प्रॉफिट कितना है और प्रॉफिट पे सरकार ने जो टैक्स लगाया वो आप भरोगे। अगर आपने अकाउंटिंग ही नहीं की तो प्रॉफिट नहीं, तो प्रॉफिट नहीं तो आप टैक्स कैसे डिटरमाइन करोगे, आपका टैक्स कितना बनता है ना। ऊपर से क्लास आप अकाउंटिंग करते हो तो आप लोन लेने के लिए भी हकदार हो जाते हो, यानी कि आप लोन ले सकते हो या पब्लिक से फंड रेज कर सकते हो। अकाउंटिंग करके हम लोग बिजनेस को, जो बैंकिंग कंपनीज हैं या जो बैंक हैं, हम उनको प्रूफ देते हैं, देखो भैया हमारे अकाउंटिंग में इतना हमने प्रॉफिट कमाया, तो ये प्रूफ के तौर पर, because जो जो फाइनल अकाउंट्स होते हैं ना उसको चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या करता है, ऑडिट करता है और स्टैंप मारता है कि भैया ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, आप इसे भरोसा कर सकते हो, तो उस पर लोन जाकर आप आराम से लोन ले सकते हो उस स्टेटमेंट के बेसिस पे। आप अगर अपना बिजनेस बेचोगे तो उसकी वैल्यू कैसे पता करोगे कि जो मैं बिजनेस बेच रहा हूँ उसकी इतनी वैल्यू है? तो बिजनेस बेचते वक्त भी अकाउंटिंग काम आता है। आपने अकाउंटिंग की होगी तो आपको पता होगा आपकी बिल्डिंग, मशीन, आपकी बैलेंस शीट, आपकी नेटवर्थ, सब कुछ आपको पता होगा, तो आप आराम से सेल करने में आपकी ये मदद करेगा। नेक्स्ट है क्लास, नेक्स्ट है हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग, यानी कि डिसीजन मेकिंग में भी आपकी मदद करता है। ध्यान रखना, डिसीजन लेने में, देखो मैनेजमेंट में जो मैनेजर्स हैं वो काफ़ी सारे डिसीजंस लेते हैं, तो कहीं ना कहीं क्लास उनको ऐसे कैसे डिसीजन ले लेंगे बिना अकाउंटिंग को देखे, बिना अकाउंटिंग जो है आपका final accounts, trading account, P and L account, balance sheet, इन सबको बिना देखे वो कोई डिसीजन ले नहीं सकते। Without class knowing the proper performance of business, how can they take any decision? So जो मैनेजर्स है वो डिसीजन लेते हैं अकाउंटिंग को देखते हुए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखते हुए। अगर आपका बिजनेस इंसॉल्वेंट हो गया तो आपको चीज़ें बेचनी पड़ेंगी, तो उसके लिए भी क्लास आपको मदद करता है अकाउंटिंग। आपके अकाउंटिंग में लिखा रहता है कौन सी चीज़ की क्या वैल्यू है, उसकी डब्ल्यू डी वी कितनी, डब्ल्यू डी वैल्यू कितनी है, मार्केट वैल्यू कितनी है उसकी, ये सब चीज़ वहाँ पे लिखा रहता है। तो आप आराम से बेचते, इंसॉल्वेंसी टाइम पे जब कोई दिवाला हो जाता है कि भैया सारी लायबिलिटी ज़्यादा है, प्रॉपर्टी कम है, तो वो इंसॉल्वेंट हो गया, तो उस टाइम पे उसकी चीज़ें बेची जा सकती हैं। तो ये सब बेनिफिट्स है क्लास। अगर आप अकाउंटिंग करते हो तो आपको ये सारे के सारे एडवांटेज मिलते हैं। कोई भी पाँच छः एडवांटेज अपने आप आराम से याद कर लो, बहुत ही सिंपल। आज का हमारा लास्ट टॉपिक है लिमिटेशंस ऑफ अकाउंटिंग। अकाउंटिंग करने से कुछ नुकसान भी है, लिमिटेशन भी है। मतलब अकाउंटिंग मतलब अकाउंटिंग की कमियां क्या हैं? अकाउंटिंग की सबसे पहली कमी कि वो एग्जैक्ट नहीं है, पूरी तरीके से सही नहीं है। आप बहुत सारे इसमें अजम्पशंस लेते हो, अकाउंटिंग अजम्पशन, गोइंग कंसर्न हो गया, मैचिंग कॉन्सेप्ट हो गया, आप इसमें बहुत सारे अजम्पशन लेते हो फ्यूचर के लिए, तो जो कि मतलब अकाउंटिंग में हम फ्यूचर के लिए अजम्पशन लेते हैं जो कि पूरी तरीके से सही नहीं है। कई बार क्लास बहुत सारी ऐसी अजम्पशन ली जाती है जो प्रॉपर नहीं है। लाइक आपका बिजनेस चालू हो गया तो चलता रहेगा, जरूरी चलता रहेगा, कल कुछ हो गया तो, तो ये फुली एग्जैक्ट नहीं है। अनरियलिस्टिक इन्फॉर्मेशन, कई बार क्या होता है अकाउंटिंग में हम लोग चीज़ों को कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं, आपने जाना ही होगा कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं। अगर आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदी बीस लाख की, आज उसकी कीमत दो करोड़ है, तब भी आप बीस लाख पे ही दिखाते हो, आप कॉस्ट पे दिखाते हो। तो ये अनरियलिस्टिक है, ये रियल इन्फॉर्मेशन नहीं है। अगला क्या है class, accounting ignore the qualitative element. आपके पास पैसा है, आप रिकॉर्ड कर सकते हो, आपके अच्छे एम्प्लॉइज है, ईमानदार एम्प्लॉइज है, आपका क्वालिटी है मैनेजमेंट का, मैनेजमेंट अच्छा है, आप इसे रिकॉर्ड नहीं करते। समझ रहे हो बात को? तो मतलब सिर्फ जो जो चीज़ें मनी में रिकॉर्ड की जा सकती हैं आप उसको रिकॉर्ड करते हो, क्वालिटेटिव एलिमेंट्स को आप इग्नोर कर रहे हो। नेक्स्ट क्या है, accounting ignore the effect of price level changes. Price level changes को क्या करते हैं अकाउंटिंग में, इग्नोर करते हैं। Accounting ignore the effect of price level changes, यानी कि प्राइस लेवल में जो भी चेंज है, प्राइस में जो भी चेंज आ रहे हैं उसको अकाउंटिंग क्या करता है क्लास, इग्नोर करता है। ठीक है, accounting ignore the effect of price level change. एक मुझे बात बताओ, सन दो हज़ार एक में सन दो हज़ार एक में जो एक रुपए की कीमत थी, क्या सन दो हज़ार इक्कीस में भी एक रुपए की वही कीमत थी? सन दो हज़ार एक में किसी बच्चे को एक रुपए दे दो तो वो खुश हो जाता था, वाह यार एक रुपये मिल गया, मैं अच्छे से खरीदारी करूंगा। क्या सन दो हज़ार इक्कीस में मतलब वो बच्चा जो है वो स्कूल में चीज़ें खरीदे खा सकता था सन दो हज़ार एक की बात करें तो, क्या आज दो हज़ार इक्कीस में किसी बच्चे को एक रुपये दे दोगे, वो लेगा? कभी नहीं लेगा, फेंक के और मारेगा। तो कहने का मतलब क्या है क्लास यहाँ पे कि प्राइस में जो चेंज आ रहा है उसको हम लोग रिकॉर्ड नहीं कर सकते। पर्सनल बायस, देखो बायस्ड होता है अकाउंट में। आपको पता है कि दो मेथड होते हैं डेप्रिसिएशन के, एक एस एल एम एक डब्ल्यू डी वी। मैनेजर लड़ा जाते हैं आपस में, एक कहता है एस एल एम लगाओ, एक कहता है डब्ल्यू डी वी लगाओ। एस एल एम लागू कर दिया, डब्ल्यू डी वी वाला मुंह फुला लेगा, डब्ल्यू डी वी लागू कर दिया, एस एल एम वाला मुंह फुला। दोनों में क्या होता है, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं कि यार ऐसा मन में ना केओस कंफ्यूजन टाइप हो जाता है, तो किसकी माने। उसी तरीके से क्लास इन्वेंट्री वैल्यूएशन के भी अलग अलग मेथड है, ठीक है, लीफो फीफो वेटेड एवरेज, तो कौन सा लगाएं, इसमें भी क्या लड़ाई हो जाती है कई बार। तो आ, मतलब कि भेदभाव मन में हो जाता है कि यार एक की मानोगे या एक का मानो दूसरा बुरा मान जाता है, इस तरीके से। और ये विंडो ड्रेसिंग भी होता है, अकाउंटिंग में विंडो ड्रेसिंग किया जाता है। विंडो ड्रेसिंग मतलब जैसे दिवाली पे आप सब साफ सफाई करते हो ना, सजाते हो पूरे घर को, उसी तरीके से लोग क्या करते हैं कि कोई नेगेटिव इंपैक्ट ना दिखे हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में यूजर्स को, तो ये क्या करते हैं छुपा लेते हैं। लाइक कभी कोई घोटाला हुआ, लॉस हुआ, कोई खराब कंपोनेंट है, तो इसको छुपाने की कोशिश करता है। हालांकि ऐसा नहीं करना चाहिए और मना भी किया जाता है और बहुत सारी पेनल्टी भी है, लेकिन फिर भी ये लोग क्या करते हैं क्लास विंडो ड्रेसिंग करते हैं, छुपा देते हैं चीज़ों को ताकि कोई ना पकड़ पाए। एग्जाम्पल दिखते हो आप स्कूल में जो आपको प्रोस्पेक्टस देते हैं, आप जब स्कूल में एडमिशन लेते हो प्रोस्पेक्टस कितना अच्छा होता है, अच्छी अच्छी फोटो लगी होती है हर कोई। अब जब रियल में जाते हो स्कूल में तो ना ढांचा ही अलग होता है उसका। तो विंडो ड्रेसिंग का मतलब क्या होता है क्लास कि कई बार ये लोग नेगेटिव इंपैक्ट को छुपाने के लिए विंडो ड्रेसिंग करते हैं। तो ये सारे का सारा क्लास अकाउंटिंग के एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, अकाउंटिंग के ऑब्जेक्टिव, मीनिंग, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ये सब आज की बेसिक क्लास में हमने कवर करा। मैं बहुत ज्यादा नहीं करा रहा, आप बोर हो जाओगे अदरवाइज, बट आपको एट the end please हर एक बच्चा देखो, अगर आपके लिए कोई दूसरा इंसान इतना कर रहा है ना, आप इतना सेल्फिश मत बनो कि यार आप सपोर्ट ना करो, प्लीज सपोर्ट करो, शेयर करो वीडियो को, लाइक करो क्लास, ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी मेहनत करता जाऊं, ताकि आप सबका ग्रेजुएशन में आपका बहुत अच्छा स्कोर आए। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना।